Hello my dear students, welcome to emasterji. आप देखेंगे स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है, the length of minute hand of a clock is 14 centimetre. तो ये घड़ी मैंने आप लोगों के लिए ले रखा है, यहाँ पे इसके मिनट हैंड है और मिनट हैंड का आपको लेंथ दिया हुआ है, कितना दे रखा है ये 14 सेंटीमीटर, ठीक है, ये 14 सेंटीमीटर का हमें इसका ये लेंथ दिया, ठीक। तो कह रहा है calculate the speed with which the tip of the minute hand moves. तो कह रहा है ये जो टिप है इसका ये किस स्पीड के साथ मूव करेगा, ठीक है। तो ये बात समझ में आना चाहिए सभी लोगों को। आपको पता है कि ये सर्कुलर शेप में होता है और सर्कुलर शेप में होता है तो ये जो एक पूरा चक्कर लगाएगा इसमें इसका डिस्टेंस निकल सकता है, और एक पूरा चक्कर लगाने में टाइम कितना लगाता है तो 60 मिनट लगाता है या फिर वन आवर लगाता है, है ना। तो मीटर पर सेकंड में करेंगे तो इसको हम सेकंड में कन्वर्ट करेंगे। तो देखो ध्यान से, दो चीजें मुझे पता होनी चाहिए स्पीड फाइंड आउट करने के लिए। स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन में टाइम, डिस्टेंस अपॉन में टाइम, है ना। मुझे किसी भी ऑब्जेक्ट का स्पीड फाइंड आउट करना हो तो वो ऑब्जेक्ट मान लीजिए ये स्पीड यहाँ पे ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, तो यहाँ मुझे दो चीज पता होना चाहिए, उसका डिस्टेंस ट्रेवल और टाइम, कितने टाइम में किया। तो मान लो यहां से एक चक्कर लगा के घूम के दोबारा यहां पे आ रहा है, तो एक पूरा चक्कर कंप्लीट होगा। इस पूरे एक चक्कर में उसने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, तो वो इस सर्कल के सरकमफ्रेंस के बराबर होगा या नहीं होगा, वो समझो, बिल्कुल होगा। तो यहां पे सबसे पहले हम डिस्टेंस निकाल, तो डिस्टेंस क्या हो जाएगा, तो इसका एक चक्कर मतलब टू पाई आर, तो इसको क्या बोलेंगे, circumference of circle, circumference of circle, ठीक है। और ये जो इसका लेंथ दिया हुआ है यही क्या है, यही इस सर्कल का रेडियस ही होगा ना, बिल्कुल रेडियस होगा। तो यहां पे इसका फॉर्मूला टू पाई आर, ठीक है। तो इसको निकालो, टू इंटू में पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू अपॉन सेवन और आर हमें इसका जो लेंथ दिया हुआ है वही आर होगा, तो ये हो जाएगा फोर्टीन, सेवन वन जा सेवन टू जा फोर्टीन।
फोर्टीन।
यहाँ पे देखेंगे इसको हम सॉल्व करेंगे तो ये मेरा आ जाएगा 88। अब बात आता है इसका यूनिट क्या होगा, तो यूनिट ध्यान देने वाली बात है कि ये सेंटीमीटर में था रेडियस, तो ये भी मेरा सेंटीमीटर में ही आएगा, ठीक है। अब मुझे इसको मीटर में कन्वर्ट करना है, क्यों कन्वर्ट करना है, क्योंकि एसआई यूनिट मीटर में होता है, ठीक है। तो हमें पता है कि सिंस वन सेंटीमीटर।
is equal to कितना मीटर होगा, तो मैंने आपको बता रखा है सेंटी डेसीमीटर, याद आ रहा है आपको, milli centi deci metre deca hecto kilometre. तो आपको सेंटीमीटर से कहाँ जाना है, मीटर पे जाना है, यहाँ से नीचे आना है। तो जब भी नीचे जाते हैं तो नीचे जीरो लगाएंगे, मतलब वन के आगे नीचे जीरो, तो कितना, दो स्टेप नीचे उतरे तो हंड्रेड, क्या होगा मीटर। तो इसीलिए 88 सेंटीमीटर कितना हो जाएगा, 88 centimetre is equal to one upon hundred multiply eighty, तो ये कितना हो जाएगा 0.88 मीटर। ठीक है, तो ये हमने डिस्टेंस मीटर में कन्वर्ट कर लिया। ठीक है, इसीलिए distance is equal to, distance is equal to 0.88 metre हो गया। अब टाइम की बात करते हैं, तो टाइम की बात मैंने आपको बता रहा हूं क्यों, क्योंकि ये एक पूरा कंप्लीट चक्कर लगा रहा है, तो मिनट हैंड जब एक पूरा कंप्लीट चक्कर लगाता है तो कितना होता है, 60 मिनट होता है, और हमें इसको सेकंड में कन्वर्ट करना है तो इसीलिए फिर से 60 से मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि एक मिनट में 60 सेकंड होते हैं। तो इसको ये हमारा टाइम किस में आ जाएगा, सेकंड में आ जाएगा, 3600। अब जब ये दोनों चीजें आ गई, मेरी डिस्टेंस भी आ गया, टाइम भी आ गया, तो स्पीड आराम से निकाल सकते हैं। तो इसीलिए स्पीड कितना हो जाएगा, तो इसीलिए speed is equal to distance upon time, मतलब 0.88 और अपॉन में टाइम इज 3600। ठीक है, आप इसको सॉल्व कर लो। तो यहाँ पे पॉइंट हटाने के लिए डिनोमिनेटर में दो और जीरो आ जाएंगे, three six double zero double zero. ठीक है, अब इसको कर लो सॉल्व। अब इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, 88 अपॉन में 36 इंटू में 10 की पावर 4। ठीक है, अब यहाँ पे देखो ये 4 से कट जाएगा, 4 9 जा, 4 2 जा 8, 4 2 जा 8। इसको मैं सॉल्व करूंगा तो ये 22 अपॉन में 9 और मल्टीप्लाई 10 की पावर माइनस फोर हो जाएगा, है कि नहीं। और ये यूनिट क्या होगा, मीटर पर सेकंड। इसको और स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख लो, तो इसको डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा नाइन टू जा एटीन पॉइंट में और नाइन फोर जा thirty six, two point four four into में टेन की power minus four metre per second. ठीक है, ये हमारा इसका स्पीड। ठीक है, तो क्या किया हमने, कुछ भी यहाँ पे रॉकेट साइंस नहीं लगाया, बहुत सिंपल सी चीज, क्योंकि ये जो मिनट हैंड है यही इस सर्कल का क्या होगा, रेडियस होगा, और ये हमें सेंटीमीटर में दिया हुआ है 14 सेंटीमीटर। तो स्पीड का फॉर्मूला हमें पता है डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है। तो बोल रहा है कि एक कंप्लीट चक्कर लगाने में वो कितना हमारा डिस्ट-, उसका स्पीड क्या होगा।
कंप्लीट चक्कर नहीं बोल रहा है, सिंपल स्पीड बोल रहा है। तो स्पीड के लिए मैंने क्या किया, मुझे पता है कि ये एक कंप्लीट चक्कर कितने मिनट में लगाता है, 60 मिनट में लगाता है। तो एक कंप्लीट चक्कर से मैं इसका डिस्टेंस भी निकाल सकता हूँ और वो टाइम भी निकाल सकता हूँ। तो डिस्टेंस से मैंने कैसे निकाला, सरकमफ्रेंस ऑफ सर्कल के फॉर्मूले से। तो उससे मेरा डिस्टेंस सेंटीमीटर में आया, उसको मैंने मीटर में कन्वर्ट कर लिया तो मीटर में आ गया। अब मेरे को डिस्टेंस निकल गया, टाइम एक कंप्लीट चक्कर लगाने में 60 मिनट, उसको सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए 60 से दोबारा मल्टीप्लाई किया तो 3600 सेकंड आ गया। Speed is equal to distance upon time कर दिया, डिस्टेंस हमारा 0.88 अपॉन में टाइम 3600, और यहाँ पे इसको सॉल्व किया तो हमारा ये 2.44 इंटू टेन की पावर माइनस फोर मीटर पर सेकेंड हमारा इसका स्पीड आ गया। ऐसे ही मैं videos आप लोगों के लिए बना के लेके आता रहता हूं। अगर आप लोगों को मेरा पढ़ाना अच्छा लगता हो और आप लोग भी, आप लोग भी मेरे से पढ़ना चाहते हैं तो स्क्रीन के ऊपर मेरा व्हाट्सएप नंबर आप लोगों को दिख रहा है। इस व्हाट्सएप नंबर के थ्रू आप लोग मेरे से कनेक्ट होके और आप भी लाइव क्लास को अटेंड कर सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए thank you very much and take care of yourself and जय हिंद, जय भारत, और सभी लोगों को all the best, bye bye.